नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मैं आपका दोस्त फिर हाजिर हूँ आप एक स्वास्थ्य संबंधित जानकारी को लेकर। दोस्तों, नौ माह तक अगर कोई गर्भवती स्त्री इस मंत्र का जाप करती है तो उसकी संतान स्वस्थ और बुद्धिमान पैदा होती है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों हिंदू शास्त्रों में मनुष्य की हर समस्या का इलाज है, चाहे वह धन संबंधी हो या सेहत संबंधी। हर परेशानी को हल करने का कोई ना कोई उपाय शास्त्रों में दर्ज है। यदि इसे नियमानुसार किया जाए तो यह यकीनन आपको फ़ायदा देंगे और फलित सिद्ध होंगे। इंसान धन को अपनी ज़िंदगी में काफ़ी अहमियत देता है, लेकिन जब बात सेहत पर आती है तो उसे अपनी सेहत धन से भी अधिक महत्वपूर्ण लगने लगती है। व्यक्ति का स्वास्थ्य कुशल रहे, इसके लिए शास्त्रों में कई उपाय दर्ज हैं। पारंपरिक उपाय या फिर मंत्रों की मदद से व्यक्ति खुद को सेहतमंद बना सकता है, लेकिन आज हम यहाँ एक ऐसा मंत्र प्रस्तुत करने जा रहे हैं जो एक गर्भवती स्त्री के लिए फायदेमंद है। यह मंत्र उस गर्भवती स्त्री के साथ साथ उसकी होने वाली संतान की भी रक्षा करता है। अगर कोई स्त्री गर्भवती है, वह गर्भ धारण के पहले या मध्यम चरण में भी हो, तब भी यह मंत्र उसकी रक्षा करने के लिए सक्षम है। इस मंत्र के जाप से होने वाली संतान स्वस्थ रूप से संसार में आती है और बुद्धिमान भी होती है। इस मंत्र के लिए गर्भवती महिला को शिवजी की संतान भगवान गणेश की मूर्ति घर पर लानी है। इसी मूर्ति या तस्वीर के सामने बैठकर अपने मंत्र जाप करना है। मंत्र जाप करने के बाद गणेश जी को कम से कम दो मोदक का भोग भोग भी लगाना है। गर्भवती महिला इस बात का ध्यान रखे कि यह मोदक उसी के हाथों से बने हों और इसे ग्रहण भी केवल और केवल उसी को ही करना है। मोदक का प्रसाद अन्य किसी भी परिवार के सदस्य को नहीं देना। और जो मंत्र आपने पढ़ना है दोस्तों, वो इस प्रकार है। रक्ष रक्ष गणाध्यक्ष, रक्ष त्रैलोक्य नायक, भक्त नाभ्यम करता त्राता भव भवार्न वात। इस मंत्र का प्रतिदिन कम से कम एक माला यानी कि 108 बार जाप करना है। अगर संभव हो तो इससे अधिक भी कर सकते हैं। जब प्रसव का समय पास आने लगे तब माला की संख्या बढ़ाई जा सकती है। इससे प्रसव में आसानी होती है। यदि कोई महिला गर्भधारण से लेकर पूरे नौ महीने तक इस मंत्र का जाप कर ले तो उसकी होने वाली संतान हष्ट पुष्ट होती है और वह खुद भी स्वस्थ रहती है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी गर्भवती महिला के बच्चे की स्वस्थता के बारे में। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर कीजिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।